अब बहुत साल ऐसे होता है कि जब officially WWE ने wrestle मेरे है कि main event के लिए कोई championship match official कर दिया होता है तो उससे पहले pay-per-view के अंदर क्या करना है? WWE हो जाती है, Clueless और शायद हम को यही चीज़ देखने को मिल रहे है, universal championship के साथ भी और क्या wrestle में 37 का main event, Roman Reigns vs Edge का match है खत्र में क्योंकि आज जो steel cage match के अंदर हुआ, हमको बहुत ही different चीज़े बताता है, तो पूरे SmackDown के बार में आज हम लोग बात करने वाले हैं इस वीडियो में कैसा SmackDown का episode था, अच्छा था पुरा था, वो सारी बात हैं और गया करना है? आपको देखना है, इस वीडियो को बिल्कुल लास सक और वीडियो को लाइक निकिया तो भाई, लाइक जरूर कर देना अब सबसे पहले हमको जो शो की स्टार्टिंग है, वो Roman Reigns के possible challenger, Daniel Bryan के साथ ही देखने को मिलती है Daniel Bryan आते है, रिंग में साथ में Michael Cole भी खड़े होते हैं, और हमको ने स्क्रिन की ओपर पूरा का पूरा कार्ड ही दिखा देते हैं, जहां पर Roman Reigns और जे उसों एक तरफ और दूसरी तरफ है, एज और Daniel Bryan Michael Cole यह कहते हैं, तुम एक दम से अपना ऐसा decision क्यों बदल लिया, तुम टैटीम मैच की साथ क्यों नहीं जा रहे हैं, तुम रोमन Reigns को युनिवर्सल चैंपेंशिप के लिए क्यों चैलेंज करना चाह रहा है, अब जिबकि यह मैच सो होने वाला था, अब इस पर इस पर देल मैंने बिल्कुल क्लियर कर दी, कि भाई देखो, अब भी तक मैं यह सोच रहा था, कि मैं फुल टाम डैट बनूगा और पार्ट तैमर बनूगा डबल अब यह सारी चीजे मैं पीछे छोड़ दी हैं, मैं दूसरे टैलेंट्स को आगे ने रखोंगा बल्कि मैं मैंने सारे आजाते हैं, और हमको यह देखने को मिलता है कि Roman Reigns कह रहे हैं कि भाई, तेरी बात रहे हैं, मैं को पूरी कन्फ्यूज करने माई लगती हैं, वह यहां पर बता नहीं कि कैसे Roman Reigns बिजनस को पसंद करते हैं, और इस बिजनस को Roman Reigns की जरूरता है, SmackDown को Roman Reigns की मतलब यहां पर Roman Reigns अपनी पूरी तारिफ यह गा रहे होते हैं, और उनको तो भाई, डैनलवाइन की बात बिल्कुल भी समद नहीं आरी, अब इस बात का जैसे कुछ जैनलवाइन रिप्लाइ करने वाले होते हैं, जो हमेशा नास्ते रहते इस बैकडाउन पर, और हमको स्टैंटल करते विए दिखाया देते हैं, डैनलवाइन के साथ साथ Roman Reigns और उनके बीच एक स्टेयर डाउन भी देखने को मिलता है, और में इवेंट के लिए आज सेट था स्टील केज मैस, तो इस तरीके से डबल लबी ने ओपनी करी स्मैक्डाउन की एपिसोड क और एकदम से मेरे को ये देखकर अच्छा लगा कि डैनलवाइन की बुगिंग तो चलो सही हो रही है, मतलब वह बात अलग थी कि वो नए टैलेंट्स को आगे लेकर आना चाहरे हैं, लेकिन भाई जब पुराने टैलेंट से ही WWE का काम चला तो शाहाद उसी चीज को दिखा और इसके बाद हमको सिंगल स्मैश देखने को मिलता है, किंग कॉर्बन वर्सिस मॉन्टाइस फोर्ड का, जहां पर किंग कॉर्बन तो जीत जाते लेकिन इसके बाद, जब सैमी जेन का मैच होता है एंजिल दोकेंस के साथ, तो सैमी जेन इस मैच के इंदर हार गवर भाई अब मेरे को बहुत बढ़े वाले नूम रजर आरे हैं, I hope WWE इस चीज को बहुत जल्दी फिक्स कर ले, next हमको सिंगल स्मैश देखने को मलता है, चैट गेबल वर्सिस डॉमिन के बीच में आपको पता ही हमको टैग टीम की फूट देखने को मिलती है, किस तरीके से पहले, प स्मैश में बीक्तर मिली और बहुत मुझे बहुत सब्सक्राइब लगा जब Ray Mysterio ऐसे ओटिस के ऊपर मतलब उन्को कैसे बहुत ले जाते हैं बहुत पर से बहुत समूद लगा, और एंड में जुई सेलिबरे रहे होते हैं, हाले कि भागते वग हैं बड फिल जीत जीत होती और यहां पर उनसे थोड़े बहुत सिजारों के बारे में सवाल पूशे जा रहे हैं और सिजारों को लेकर तो बहुती ज़्यादा गुस्सा है वो सारे उनके अगजे ट्रैस टॉक कर रहे होते हैं लेकिन तभी गाइस हमको एक बहुत इंपॉर्टन चीज़ देखने को मिलती है और मैंने आपको रिसनले बताया नहीं था कि सोच मेड़ा के ओपर पर मैच को पहले चारियर पहले चीज़ था और इसलिए था क्योंकि फास्टलें के अंदर टैटीम चैंपेंशिप के लिए तुम्हारी वैसे तुम्हें आल्मोस मैच हारी गई थी रेजिनाल के ओं यहां पर कड़क वाला थपड़ भी पड़ जाता है साशा बैंक की तरफ से और बाद में हमको शो पर पहले यह भी देखनी को मिलता है कि कारमेला ने अल्रेडी रेजिनाल को अपरी साइट से भगा दिया है फिर बैकस्टे, नाय जैक्सन, शेना बेजलार पता नहीं क्या पठाने के कोशिच करते हैं रेजिनाल को कह रहे हैं तुम तो बहुत क्यूट हो पता नहीं भाई यह बहुत चल क्या रहा है रेजिनाल के साथ डेवलोबली एक्जैक्ली करना क्या चाहती है तीवी टाइम को उनको बहुत ज्यादा मेरा भाई तीन-तीन सेग्मेंट के अंदर बनता फीचर हो रहा है पता हैं exactly उनके लिए प्लाइनस हैं just a कहानी बनने वाले उनके साथ इंटरस्टिंग, let's see इसके इंदर क्या होता है, but कि फास्टर में जो टैक्टिम मैच होने वाला उसमें तो मेरा कोई इंटरस्ट है नहीं, इसके बाद गाई हमको Murphy vs. Cezaro का मैच देखने को मिलता है, जूकि एक सिंगल स्मैच सा, और इस मैच के इसके बाद भी ऐसा कुछ खास हुआ नहीं, लेकिन यह चीज़ देखने मैं डिस्पॉइन हो कि Seth Rollins का यह यूज हो रहा है SmackDown के उपर कुछ टाम पहले यह वह बंदा था जिसकी वज़े सम शो उसको ट्यून कर रहे था लेकिन आज शो के उपर इसके कोई अच्छी बुकि अच्छी हो जाने तक उनके लिए चीज़े अच्छी हो जाएं उनको एक प्रॉपर अच्छी सी फ्यूड मिले भली वो सेजारों के सांथ ही क्यों नहीं तो मैं यह चीज़ देकर डिसपॉइन हो कि Seth Rollins के बेकार Boking SmackDown के उपर देखना मेर से तो भाई बिल्कुली बरदास नहीं होता इसके बात गयर समको नेक्स देखने को मलते है अपॉलो कुरूज और इस बार जो उनका वो पिछले लेके नहीं आयते है नाइजीरियन वाला गिमिक उसको उन्होंने थोड़ा सा और मोडिफाई सा कर दिया क्योंकि अपने सांथ दो आर्मी के बंदे भी लेकर आरे और यहां पर उने अपना एकसंट भी चेंज कर दिया है वो नाइजीरियन होने की बात करने हैं कि यह आपके लिए अपॉलो कुरूज नए बल्ल कि यही रियल आपॉलो कुरूज है दादा पर दादा उपता नहीं किस-किस यह बात कर रहें और यह भी कहता है मुझे कि next week जो बिगई है वो आने वाले है और इसलिए मैं डिमांड करता हूं इंटर कॉंटिनेंटल चैम्पेंशिप के लिए और इस मैंच में जीत की भी बात करते हैं तो Apollo Crews के सांथ कुछ तो अलग इंटरस्टिंग WWE कर रही है उनके बोलने का तरीका सही बसांथ हो मुझे काफी पसंद आया पिशले अपने में यह चीज इतनी जाद आची लगी थी लेकिन आज मुझे ऐसा लग रहा है कि इसमें नहीं नहीं लेयर साइड हो यह तो शायद Apollo Crews के लिए का फेची चीज हो सकती है तो खैर यह था भी Apollo Crews का सी नहीं देखते हैं बिगी के लिए हो कितना बड़ा थ्रेट हो सकते हैं क्योंकि बिगी जब आएंगे ना भाई हो बंदा पुरा गुस्से में होने वाला है इसके बात गाईज हमको जो बैक स्टेज से ट्रोपिकाना फिल्ड में जो रिंग रिल की होती है वहाँ पर देखने को मिलती है बेली जिनका डिंग डॉंग वाला सेग्मेंट होता है बहुत ही छोटे सेग्मेंट था जहां पर वो ट्वीट्स पढ़ लिए हैं उनके बारे में लोग एप्रिशेट कर रहे हैं लेकिन जैसे एक ऐसा ट्वीट आता है जो कि उनको शाथ पसंद नहीं आता उन्होंने अपना जो पुरा डिंग डॉंग वाला शो है उसको बंद कर दिया वो अपनी दरवाजे से चली जाती है पता नहीं यह चीज़ क्या थी इसको नहीं भी करते तो यह सही रहता बर्टन मेर को नहीं पता एक्जाग लिए कि यह इसको करने का क्या मतलब है खैर सब चीजों को साइड में राखते हैं बात करते हैं छो के मेन इवेंट की जो कि था स्टील केज मैच जे उसो वर्सव दैनल ब्रायन की बीच में और अगर डैनल ब्रायन इस मैच को जीते हैं तो वो face करेंगे Fastlane में Roman Reigns को Universal Championship के लिए सभी के entry हो जाती है और guys हमको Roman Reigns भी देखने को मिलते रिंग साइट के ओपर जहां पर बिल्कुल Braveheart की याद उन्हों में बेनको जिला दी जैसे Braveheart ने बैट रहते थे अपने उस जगह पर अपनी चेर लेके लेकिन Roman Reigns ने आपर आराम से बैठे होते हैं Paul and Man ने भी उनको जोईन किया होता है और match start होता है Jay Uso and Dalman के बीच में As expected match में कोई भी कमी नहीं थी दोनों सुपरस्टार्स ने सील केज match की stipulation के साब से इस match में डिलिवर भी किया बट यही चीज़ देखके में शौक हुआ, सर्प्राइस हुआ कि इस match के अंदर हमको edge नहीं देखनी को मिले ना Roman Reigns के involvement हुई बलकि हमको एक clear result देखनी को मिलता है clean result देखनी को मिलता है जब Dalman ने इस match में submit करवा दी अपने yes log के सांथ Jay Uso को and now Dalman will face Roman Reigns at Fastlane for the Universal Championship अब मैं आपर ऐसा क्यू कह रहा हूँ कि WWE clueless हो जाती है कि Wrestlemania 37 में जब कोई match official हो जाता हुआ तो उससे पहले pay-per-view के अंदर करना क्या है क्योंकि मुझे यह नहीं लगता कि कोई भी बंदा यह सोच रहा होगा कि Roman Reigns हारने वाल अपने Universal Championship को इससे better scene यही बनता कि Edge और Dalman का tag team match होता इससे जो Wrestlemania 37 के main event के लिए जो बड़ा match उसको hype मिलती अब WWE दिखाना तो यह चारिए कि Roman Reigns and Edge का main event का match Wrestlemania 37 के लिए वो खतरे में है but actual में कितना खतरे में सारे wrestling fans को पता है क्योंकि यह तो बहुत ही मतलब कह सकते हैं कि कि किसी दूसरी दुनिया में ही हो सकता है कि अब WWE Roman Reigns and Edge के match को change कर दे WWE ऐसा दिखाने कोशी ज़रूर करे कि भाई अब Roman Reigns and Edge के match पर कुछ भी हो सकता है क्या पता Dalman जीच जाए championship Roman Reigns or Edge का match ही change हो जाए बागी इसके बारे में आपकी का thoughts है कि आपको लगता है कि आपको लगता है कि आपको जीतना चाहिए था मुझे comment करके आप लोग जुरूरू बता सकते हैं यह वाली वीडियो गाई अपको अच्छ लेगी कि आपको जड़ी झाले को चरते हैं प्रहाँ मेंसीट एक अपको लगता है कि आपक करूच का लगता है